बॉलीवुड में अभी साउथ का डंका बज रहा है, ये हम सब ने देख लिया कैसे बॉलीवुड की फिल्में बॉक्स ऑफिस पर कमाई नहीं कर पाई, लेकिन साउथ की फिल्में जो हिंदी वर्जन में रिलीज हुई वो बॉलीवुड की फिल्मों से ज़्यादा कमा रही है। ऐसे में कहीं ना कहीं बॉलीवुड के मेन स्ट्रीम एक्टर्स के लिए साउथ की फिल्में चैलेंज बन चुकी है। बड़े-बड़े स्टार्स इस बात को मान चुके हैं, खुद सलमान खान ने ये बात मानी, लेकिन John Abraham एक अलग राय रखते हैं साउथ फिल्मों को लेकर। John Abraham से जब साउथ फिल्मों में काम करने की बात को लेकर पूछा गया तो उन्होंने कहा कि मैं रीजनल फिल्मों में काम नहीं करता हूं। एक बार फिर से John Abraham ने साउथ फिल्मों को उनका दर्जा बताया है। साउथ फिल्में लंबे समय से इस बात से जूझ रही थी कि कैसे ये मेन स्ट्रीम सिनेमा हमें सिर्फ रीजनल कहकर लिमिट कर देता है। अब साउथ फिल्में बड़ी कर रही है तो John Abraham ने एक बार फिर से साउथ की फिल्मों को रीजनल फिल्में कहा है और कहा है कि मैं एक हिंदी film एक्टर हूँ, मैं मेन स्ट्रीम सिनेमा का हिस्सा हूँ, तो मैं साउथ की फिल्में तो नहीं करूँगा। इसलिए भी नहीं कि साउथ की कोई बड़ी film है तो उसमें मैं सेकंड लीड का Role करूं, तो भी मैं रीजनल सिनेमा का हिस्सा नहीं बनूंगा। मैं बॉलीवुड में ही काम करता हूं और मैं बॉलीवुड इंडस्ट्री में ही काम करूंगा। जहां जॉन ये राय रखते हैं, वहीं जॉन के विपरीत Akshay और अजय की अलग सोच है। हमने देखा कि Akshay kumar ने कैसे रजनीकांत के साथ रोबोट के सेकंड वर्जन में काम किया, एक विलेन का Role निभाया था उन्होंने। वहीं बात करें Ajay Devgn की तो उन्होंने साउथ की सबसे बड़ी film RRR में एक कैमियो किया है। तो क्या Akshay और अजय ने गलत किया साउथ फिल्मों में काम करके? क्या उन्हें भी यही सोचना चाहिए था कि वो रीजनल सिनेमा के एक्टर नहीं बनेंगे क्योंकि वो बॉलीवुड में काम करते हैं? हालांकि ये बात अलग है कि चाहे John Abraham ने साउथ फिल्मों के लिए ये कह दिया हो कि मैं रीजनल फिल्मों में काम नहीं करूंगा, लेकिन जॉन की कई ऐसी फिल्में हैं जो साउथ फिल्मों का रीमेक है और उसमें उन्होंने काम किया है। इस पर आप क्या कहेंगे, कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करें।